दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं urmilesh. सबसे पहले मैं आपको lakhimpur kheri किसान हत्याकांड के बारे में जो अद्यतन स्थिति है, जो लेटेस्ट पोजीशन है, वो पहले मैं आपको बता दूं। अभी तक जो डेवलपमेंट है उसमें सबसे अहम भी बात यह है कि मौजूदा जो सरकार है उसकी पूरी कोशिश है कि किसी तरह किसानों की हत्या का मसला, उसके मंत्री की और मंत्री के परिवार की संलिप्तता, इससे लोगों का ध्यान हट जाए, यानी डाइवर्जन, यानी ध्यान भटकाने की पूरी स्ट्रेटजी बहुत मुकम्मल ढंग से, बहुत व्यवस्थित ढंग से बनाई गई है। अब आज जब यह खबर आई कि Ajay mishra जो राज्य मंत्री हैं केंद्र में, और वो भी गृह मंत्रालय की, यानी गृह मंत्रालय जो भारत में कानून व्यवस्था से लेकर आंतरिक सुरक्षा के मामलों का प्रभारी मंत्रालय है, उसमें गृह राज्य मंत्री हैं, तो उन सज्जन को बुलाया गया था। हम, हम तो सज्जन ही कहेंगे जब माननीय है, तो उनको बुलाया गया था। तो खबर ये थी कि हो सकता है कि उनको प्रधानमंत्री जी की इच्छा से या उनके निर्देश से गृह मंत्री महोदय उनको इस्तीफा देने के लिए कह दें। उनको हो सकता है कि वो कहें कि आप तब तक कम से कम इस्तीफा दे दीजिए जब तक कि इन्वेस्टिगेशन पूरा नहीं हो जाता। चार्जशीट में अगर आपका नाम आ जाता है तब अलग बात है, अगर नहीं आता तो आप फिर से दोबारा वापस आ जाएंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश का चुनाव है, सरकार की और पार्टी की लोकप्रियता पर, उसकी इज्जत पर काफी बट्टा लगा है। तो ऐसा माना जा रहा था कि हो सकता है कि सरकार ऐसा कर दे, लेकिन सरकार ने ऐसा अभी तक, जब मैं आपके सामने बात कर रहा हूं, अभी तक कोई ऐसा निर्देश केंद्र की तरफ से, प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से ऐसा कोई आदेश नहीं आया है। वो बाकायदा केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah से मिले आज, और मिलने के बाद उच्चस्थ सरकारी सूत्रों में के, के जरिए टेलीविजन पर खबर आई कि उनको इस्तीफा देने के लिए नहीं कहा गया है, यानी वो अपना पद नहीं छोड़ेंगे, बर्खास्तगी का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। तो इंटायर अपोजिशन और जो किसान आंदोलनकारी हैं जो अभी तक ये मांग कर रहे हैं कि उनको तत्काल बर्खास्त किया जाए जिससे कि इस केस की जांच पड़ताल प्रभावित न हो, क्योंकि सवाल इस बात का है कि केंद्र में बैठा हुआ एक आदमी और वो भी गृह मंत्रालय में, आखिर उसके गृह मंत्रालय में राज्य मंत्री रहते हुए जिले का वो स्वयं सांसद है अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी का, रहते हुए क्या जांच पड़ताल निष्पक्ष हो पाएगी? क्या उसमें ईमानदारी प्रशासन के लोग बरतेंगे, वो भी उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में जहां पर नौकरशाही बिल्कुल समर्पित रहती है नेताओं के सामने? तो ये एक बड़ा प्रश्न है। और चूंकि कम लोगों को मालूम है, क्योंकि अभी तक FIR की कॉपी जो है बहुत सारे ऐसे लोगों को भी नहीं मिली है जिनके घर वाले मारे गए हैं। अब रमन कश्यप, एक पत्रकार lakhimpur kheri के, जो इस घटना को कवर कर रहे थे, क्योंकि उस दिन डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी आने थे, पत्रकारों का हुजूम था, सब जुटे हुए थे कि घटनास्थल पर कवर करें, तो रमन कश्यप नाम के एक पत्रकार, स्थानीय पत्रकार, वह भी मारे गए। और बकौल उनके भाई, उनके परिवार के लोग, उन्होंने टेलीविजन को इंटरव्यू दिया है और उसमें कहा है कि उनके भाई की लाश को देखने से साफ लगता है कि उनके भाई सड़क पर बहुत समय तक लगता है कि उनको किसी वाहन से या किसी चीज से खींचा गया है, घसीटा गया है, उससे वो मरे हैं, ये उनकी डेड बॉडी से देखने से लगा था। बाकी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट उनको नहीं मिली है और अभी तक उनको FIR की कॉपी भी नहीं मिली है। यानी जिस परिवार का एक व्यक्ति, वो भी पत्रकार, मारा गया है, उसको यह तक नहीं मालूम कि FIR में क्या है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि FIR में मंत्री पुत्र पर तो इस पूरे हत्याकांड का पूरा मामला दर्ज है। ashish mishra, जो Ajay mishra के पुत्र हैं, मंत्री का भी नाम है FIR में। यह बात बाहर कम लोगों को मालूम है। मंत्री का जो नाम है रेफरेंस में है और वो आईपीसी की जो धारा 120 बी है उसके तहत वो रेफरेंस में आया है। अब जांच पड़ताल में क्या निकलता है ये देखने की बात है। उसमें जो किसान है उनका ये कहना है, पुलिस को उन्होंने दर्ज कराई है ये बात कि 25 सितंबर को मंत्री जी ने पब्लिकली धमकी दी थी कि हम तुम लोगों को दिखा देंगे, हम सबक सिखा देंगे और वगैरह वगैरह बहुत सारी बातें कही थी। वो कोई मैं नई बात नहीं कर रहा हूं, वो वीडियो वायरल है और अभी तक मंत्री जी की तरफ से, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, किसी भी तरफ से उस वीडियो का खंडन नहीं आया है कि ये वीडियो गलत है। वो वीडियो ऑलरेडी सब देख चुके हैं। एक दूसरा वीडियो भी है 28 सेकंड का, जिसकी बड़ी चर्चा है। हालांकि जो टीवी पुरम के ज्यादातर बड़े-बड़े चैनल हैं जो बड़े तेज अपने को कहते हैं, वो इसको नहीं दिखाते, वो दूसरे वीडियो दिखाते हैं, वो मंत्री के बचाव का वीडियो दिखाते हैं, मंत्री पुत्र को निर्दोष साबित करने वाला वीडियो दिखाते हैं। कमाल है, मैं मीडिया पर बाद में आऊंगा। सबसे पहले इस घटना के बारे में बता दूं, इस हत्याकांड के बारे में बता दूं। तो उसमें जो है, जो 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 28 सेकंड का वीडियो है, उसमें इस पूरे कांड का सबसे बड़ा खतरनाक जो एक एक क्षण है वो उसमें दर्ज है कि कैसे एक गाड़ी आती है और वो गाड़ी कुचलते हुए, वो गाड़ी चल रही है और किसान आगे बढ़ रहे हैं, पीछे से वो किसानों को दरेरते हुए, दबोचते हुए, कुचलते हुए आगे निकल जाती है। और मंत्री ने ऑन रिकॉर्ड स्वीकार किया है कि वो उनकी गाड़ी थी, यानी मंत्री की गाड़ी से वे लोग कुचल कर मार डाले गए। इसमें तो मंत्री भी नहीं इससे इनकार कर रहे हैं। गाड़ी जो थी उन्हीं के नाम थी। उनके, उनका दावा यह है कि उस पर उनके परिवार का कोई व्यक्ति नहीं बैठा था, उनका ड्राइवर था, जिसको कई किसानों की हत्या के बाद लोगों ने कानून अपने हाथ में ले लिया और वहां उसको शायद मारा गया। ये मंत्री जी का कहना है। अब जो भीड़ ने या इतनी सारी लाशों को देखने के बाद लोगों ने गुस्से में जो ड्राइवर को जो कुचला या मारा पीटा, उसकी अस्पताल में मौत हो गई, वो एक असलियत है। और इसके लिए निश्चित रूप से हम ये नहीं कहते कि वो अपराध नहीं है। अपराध के खिलाफ आपको अपराध करने का अधिकार नहीं है कानून के हिसाब से, और ये सही व्याख्या है कानून की। लेकिन हमारा ये कहना है कि वो गाड़ी तो मंत्री की थी। किसानों का कहना है कि उस गाड़ी पर मंत्री पुत्र थे, मंत्री का कहना है कि नहीं थे। असल जांच पड़ताल का विषय यही है। और आजकल <clears throat> कल्पना कीजिए, कोई न भी हो, कल्पना कीजिए, तो आजकल तो निर्देश देने के लिए टेलीफोन ही काफी है। लेकिन अब सवाल इस बात का है कि टेलीफोन अभी तक पुलिस क्या जब्त करेगी जब उस व्यक्ति को गिरफ्तार तक नहीं किया है जिस पर हत्या का मामला दर्ज है, यानी ashish mishra. मंत्री पुत्र को इतने दिन हो गए, तीन चार दिन हो गए, और आज तक मंत्री पुत्र को FIR दर्ज होने के बावजूद नामजद उत्तर प्रदेश की बहादुर पुलिस ने आज तक गिरफ्तार नहीं किया। क्या हत्या के मामले में ऐसा FIR कभी देखा गया है? उसका एग्जीक्यूशन, उसका इंप्लीमेंटेशन देखा गया है? यहां तो संदेह के आधार पर लोग गिरफ्तारियां करा देते हैं। अनेक लोगों को गिरफ्तार किया गया है इस देश में उग्रवादी होने के नाम पर, अशांति पैदा करने के नाम पर, और वे सारे विद्वान हैं, लेखक हैं, बुद्धिजीवी हैं। आनंद तेलतुंबड़े जैसा अंतर्राष्ट्रीय ख्याति का विद्वान है, गौतम नवलखा जैसा एक मशहूर पत्रकार, मानवाधिकार कार्यकर्ता है। मैं कितने लोगों का नाम लूं? सुधा भारद्वाज जैसी एक बहुत ही विख्यात अधिवक्ता है, लेकिन मंत्री पुत्र पर कोई अभी तक कार्रवाई नहीं हुई है। तो मेरा सीधा सवाल है दोस्तों कि क्या ये सरकार अपने मंत्री और उसके बेटे को बचाने पर आमादा है और इसमें टेलीविजन चैनल भारत के सहकार कर रहे हैं?
सहकार का मतलब उसकी सहयोगी भूमिका में है। मैं कल देख रहा था देश के एक बहुत नामी चैनल को, जिसके दो दो चैनल हैं अंग्रेजी हिंदी में, और वो जिस बेशर्मी के साथ मंत्री पुत्र का बचाव कर रहा था, ऐसा लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के सारे प्रवक्ता फेल हो जाएंगे एंकर के आगे, एंकर के आगे सारे प्रवक्ता फेल। तो हम तो ये कहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी को, सत्ताधारी दल को अपने एंकर्स को, अपने प्रवक्ताओं को हटा लेना चाहिए, एंकर उससे ज्यादा बेहतर ढंग से काम कर रहे हैं। ऐसा हत्याकांड और ऐसे हत्याकांड के ऐसे अभियुक्तों के बचाव में हमने उन पत्रकारों को नहीं देखा जिनको अब तक लोग स्टार समझते थे। ये हाल है। हालांकि ऐसा नहीं है कि ये पहली बार है, हमने बिहार के अनेक हत्याकांडों को देखा है जब नेता, मंत्री, मंत्री, बड़े अफसर, वकील और यहां तक कि पत्रकार भी कई बार बचाव में लिखा करते थे। हमने वो दिन देखे हैं। लेकिन ये तो स्टार, वो तो छोटे पत्रकार थे, कहीं गांव के, कहीं कस्बे के, कहीं शहर के, जहां हत्याकांड हुआ और बचाव में लिखने लगे क्योंकि वो पता चला उसी बिरादरी के थे या उनको किसी ने खुश कर दिया था। लेकिन यहां तो बड़े-बड़े स्टार हैं और वो सारे एक ही बात बोल रहे हैं, सिर्फ एक डेढ़ चैनलों को छोड़कर। और वो एक डेढ़ चैनल कौन है आप जानते हैं, वो भी बड़े प्रेशर में आजकल रहते हैं। तो ये हाल lakhimpur खीरी किसान हत्याकांड का है और उसमें सरकार किस तरह बचाव कर रही है। दूसरी बात कि इसमें मैं आज बात कर रहा था इस पूरे पहलू पर, क्योंकि इंडियन एक्सप्रेस की जो रिपोर्ट थी बड़ी रिवीलिंग रिपोर्ट थी जो आज छपी है फ्रंट पेज पर, और उसका कहना यह है रिपोर्ट का कि कैसे rakesh tikait जो किसान संघ, किसान संगठन के नेता हैं और एमकेएस के वो कॉन्स्टिट्यूएंट हैं भारतीय किसान यूनियन की, ये किस तरह से संयुक्त किसान मोर्चा एस एस के एम उसके कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, एक, एक मोर्चा है उसके, किस तरह उन्होंने अपने पहल पर उत्तर प्रदेश सरकार के उच्चाधिकारियों के साथ या राजनीतिक लोगों के से संवाद करके और एक समझौता करा दिया, और उस समझौते में केवल और केवल rakesh tikait की भूमिका थी। इसको जो हमारा जो जो ये जो जो आंदोलन है, इसके जो संयुक्त किसान मोर्चा है, इसके जो बड़े नेता हैं, प्रवक्ता हैं, दर्शन पाल, मैंने उनसे भी बात की, उन्होंने इसको सिरे से खारिज किया। इसके अलावा हमने आज बात की गुरमनीत मांगट। गुरमनीत मांगट lakhimpur kheri में है और वो किसान मोर्चा के भी एक बड़े नेता हैं और साथ में lakhimpur खीरी में जो किसान संगठन है उसके पॉपुलर पॉपुलर लीडर्स में से एक हैं, बड़े ऑर्गेनाइजर हैं। और उनका भी ये कहना था कि यह बिल्कुल सरासर झूठी खबर है कि rakesh tikait ने एक तरफा ढंग से कोई ऐसा समझौता कर लिया जिससे कि lakhimpur kheri के किसान ऐसा लगता है कि जैसे सहमत नहीं थे। उनका कहना है कि बिल्कुल गलत बात, आठ लोगों की टीम थी किसान आंदोलनकारियों की, आठ नेताओं की टीम ने रात भर और सुबह दिन में भी लगातार बात करके ये समझौता किया है। इसमें कोई किसी का कोलेबोरेशन नहीं है, किसी तरह का इसमें कोई कंप्रोमाइजेज नहीं है। ये केवल जो पार्थिव शरीर थे नेताओं के, उनकी अंतिम क्रिया तक के लिए समझौता हुआ है। इसमें कुछ मांगे उनकी जो है नहीं मानी गई हैं, जिसमें मंत्री की बर्खास्तगी थी, इमीडिएट गिरफ्तारी थी उनके पुत्र की और अन्य सभी अभियुक्तों की, ये सब बातें नहीं मानी गई हैं। लेकिन अन्य जो पहलू हैं उनमें से जिन पर मांगे मानी गई हैं, उनके बाद क्रीमेशन की प्रक्रिया, अंतिम जो संस्कार की प्रक्रिया है वो हम लोगों ने चालू की। ये बात कहना है मिस्टर मांगट का। तो ये जो खबर आई आज, और उससे बहुत सारे लोग चौकन्ने हो गए, बहुत कई लोग स्तब्ध हो गए, बहुत सारे लोगों को शौक लगा ये क्या हो रहा है, kisan andolan में कोई फूट पड़ गई है क्या। ये बिल्कुल दर्शन पाल जो पंजाब के हैं और किसान मोर्चा के प्रवक्ता भी हैं आंदोलनकारियों के, वो और मांगट जो lakhimpur kheri में है, दोनों ने इसको सिरे से खारिज किया है कि ऐसी कोई बात नहीं है। और बिल्कुल इसके बाद जो एक महत्वपूर्ण बात दोस्तों उभर कर सामने आती है इस हत्याकांड से जुड़े, वो जो मीडिया की भूमिका के बारे में, जिसके बारे में मैंने कहा कि हम इस पर बाद में चर्चा करते हैं। इस पूरे तीन चार दिनों के दरमियान जो देखा गया, दैनिक जागरण की काफी चर्चा हुई और दैनिक जागरण ने जितना बेशर्मी के साथ शर्मनाक टाइटल यानी हेडिंग लगाया था अपनी खबर का फ्रंट पेज और किसानों को उपद्रवी अराजक बताया था, ये कोई नई बात नहीं है। इसलिए मैं बिल्कुल शॉक नहीं हूं, मेरे को कोई इसमें आश्चर्य नहीं हुआ। दैनिक जागरण को जिन लोगों ने, जो हिंदी के पत्रकार हैं, जो हिंदी पाठक हैं, सुधी पाठक, समझदार पाठक, वो जानते हैं कि उसका ये एजेंडा है। आपको याद है जम्मू में एक लड़की के साथ बलात्कार हुआ था, उसकी हत्या हो गई और उस पर जागरण ने क्या लिखा था याद है आपको? उन्होंने सब कुछ इनकार किया था कि बिल्कुल ये झूठी खबर है। और न्यायालय से क्या फैसला आया? न्यायालय से फैसला वो आया जो वहां की आवाम कह रही थी। तो अखबार और भारतीय जनता पार्टी सिर्फ यही दो कह रहे थे कि नहीं नहीं कुछ नहीं हुआ है, ये सब झूठ है, लड़की ऐसे मर गई है और कुछ कारण था, ये हो गया वो हो गया। लेकिन दोस्तों असल कहानी जो थी वो ये थी कि BJP की आवाज में, आरएसएस की आवाज में ही जागरण बोलता है और हमेशा उसका रिकॉर्ड है। ये पत्रकारिता नहीं है, दरअसल ये पार्टी की एक दलबंदी है, इसलिए मैं इनको पत्रकारिता के दायरे में रखता ही नहीं। लेकिन टेलीविजन चैनल जो अपने को कहते हैं कि वो लोगों की आवाज है, लोग लाखों में देखते हैं, उनका जो डिटोरिएशन है इस पूरे कांड में और ज्यादा, ज्यादा खतरनाक ढंग से और बहुत शर्मनाक ढंग से उभर कर सामने आया है। इसमें देश के बड़े चैनल हैं, इसमें देश के ऐसे चैनल हैं जो वाकई लाखों करोड़ों लोगों के बीच जाते हैं। तो ये न्यूयॉर्क टाइम्स हो, गार्डियन हो, या वाशिंगटन पोस्ट हो, या सीएनएन हो, भारत के मीडिया के, या टाइम हो, ये भारत के मीडिया के बारे में, जो मेन स्ट्रीम मीडिया के बारे में, खासकर न्यूज चैनल और यहाँ के हिंदी अंग्रेजी अखबारों के बड़े हिस्से की बात मैं कर रहा हूं, इनके बारे में जो एक वैश्विक एक इमेज बन गई है दुनिया में कि इंडियन मीडिया पूरी तरह सत्ता का प्रवक्ता बन गया है, ये बिल्कुल झूठी नहीं है, बिल्कुल सच है ये कहानी। और ये बिल्कुल जो विश्व में माना जा रहा है कि ऐसा मीडिया तो दुनिया के शायद ही किसी लोकतांत्रिक देश में हो। वैसे भी हम लोकतांत्रिक अब नहीं कहे जा रहे हैं, हमें फ्लॉड डेमोक्रेसी कहा जा रहा है, यानी दोषपूर्ण लोकतंत्र कहा जा रहा है। तो ये हालात lakhimpur खीरी किसान हत्याकांड में उभर कर सामने आया है। और बिल्कुल चलते चलते नेताओं को रोकने की जो प्रवृत्ति उभर कर सामने आई है, पहली चीज तो जैसे कश्मीर में हुआ करता था कि जैसे ही कोई बात हो तत्काल इंटरनेट को शटडाउन। लखीमपुर खीरी जैसी जगह जो बिल्कुल पिछड़ा इलाका है तराई में, उस पर भी ये गाजगिरी जो एक समय श्रीनगर पर गिरा करती थी, इंटरनेट शटडाउन। कुछ लोगों ने तो कहा कि फोन भी काम करना बंद कर दिए थे, अब पता नहीं कितना सच है, लेकिन मुझे कुछ लोगों ने बताया। इसके अलावा दोस्तों, जितने नेता, कुछ पसंदीदा जो नेता विपक्ष के हैं उनको छोड़कर, सुना है कि कुछ नेताओं को वहां जाने दिया गया, तो हो सकता है कुछ लोग पसंदीदा हों, लेकिन ज्यादातर जो मेजर पार्टीज के नेता हैं उनको वहां जाने ही नहीं दिया गया। इनमें rahul gnadhi, priyankya gandhi, और rahul gnadhi तो खैर आज, आज गए हैं, priyankya gandhi को हिरासत में ले लिया गया, फिर उनको गिरफ्तार कर लिया गया, उनको sitapur ले जाया गया। इसके अलावा akhilesh yadav को उनके घर के पास ही रोक दिया गया। इसके बाद जितने और नाम ले लीजिए आप नेताओं का, सबको। और मायावती जी तो खैर निकलती नहीं है कहीं, लेकिन उनकी भी पार्टी के जो नेता गए संभवतः वो भी शायद लौट आए या नहीं जा पाए किन्हीं कारणों से। तो ये हाल अपोजिशन का रहा। अभी rahul gnadhi आज लखनऊ पहुंचे, पहले तो उनको रोका जा रहा था दिल्ली में ही, लेकिन वो चले गए, चले गए तो उनको बहुत जिद की सरकार ने कि नहीं, बिल्कुल नहीं जाने देंगे, लेकिन बाद में पता चला कि जाने दिया। अब वो sitapur प्रियंका को लेंगे पहले और इसके बाद दो अपने साथी मुख्यमंत्रियों के साथ जो congress पार्टी के हैं, भूपेश बघेल और चरणजीत सिंह चन्नी, उनको लेकर वो लखीमपुर जाएंगे। तो ये जो ट्रेंड है ये बहुत शर्मनाक है। आखिर हत्याकांड में किसान मारे गए हैं, जो BJP के कुछ कार्यकर्ता भी मारे गए हैं, लेकिन जो मिस्टर मांगट ने कहा कि पांच लोग किसान पक्ष के मारे गए हैं, अब तक अखबारों में चार लोगों की खबर आ रही है, लेकिन मिस्टर मांगट ने एसर्ट किया और बहुत जोर के साथ कि किसान पक्ष के पांच लोग मारे गए हैं। तो जो भी हो, ये ये ये, ये हो सकता है कि वो मिस्टर कश्यप को भी किसान पक्ष में जोड़ रहे हों, मैं नहीं जानता, लेकिन ये एक पहलू सामने आया आज किसान आंदोलनकारी नेता से बातचीत में। तो ये जो एक सामने बात आ रही है कि क्या जो मारे गए लोग हैं इस आंदोलन में और जो लोग दूसरे पक्ष से मारे गए लोग हैं, इसको हमारे मीडिया के अलावा हमारे राजनेता अगर वहां पर मीडिया के लोग जाते हैं, मीडिया के लोग हालांकि उनको भी इस बार रोक दिया गया, लेकिन अगर राजनीतिक व्यक्ति जाते हैं वहां तो इसमें क्या बुराई है, इसमें कौन सी ऐसी आफत आ गई? आप पुलिस का पहरा वहां है, लोग वहां उपद्रव नहीं करेंगे, वो बड़े नेता हैं, जिम्मेदारी के साथ जाएंगे, लोगों से उनकी बात सुनेंगे, वो संसद में विधानसभाओं में जाकर वो बात कहेंगे, अखबारों में जाकर संवाददाता सम्मेलन करेंगे। आखिर क्यों उनको रोका जा रहा है? ये तो वैसा ही हुआ जैसे कश्मीर में जाने से विपक्षियों को रोक दिया गया, लेकिन दुनिया भर के देशों के राजनयिकों को ला करके और एक एनजीओ जो था कोई विदेशी, जो भारतीय जनता पार्टी के बड़ी करीबी एक महिला थी, उनके जरिए कश्मीर में घुमाया गया, सैर कराई गई। हमने कुछ ही दिन पहले वो दृश्य देखे हैं। तो ये जो पहलू है विचित्र है और मैं नहीं समझता कि किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में ऐसा होता होगा कि राजनीतिक व्यक्तियों को, खासकर विपक्षियों को जाने ही न दिया जाए किसी घटना पर। अभी आज जो घटना घटी है लखनऊ एयरपोर्ट पर, वो देखने लायक थी। इसके भी पीछे कहानी असल में एक है कि एक तो विपक्षियों को रोका जाए और साथ में टेलीविजन चैनल जो विजुअल मीडिया है उसके जरिए सारी कहानी का केंद्र lakhimpur kheri के हत्याकांड से इन नेताओं के न जाने पर केंद्रित कर दिया जाए, डाइवर्जन अगेन। तो ये पूरी की पूरी जो टैक्टिस है सत्ता की, वो इश्यूज जो हैं, जो मुख्य मुद्दे हैं, मंत्री की भूमिका, पच्चीस पच्चीस सितंबर को उनकी धमकी, मंत्री पुत्र का रोल, उनकी गाड़ी की संलिप्तता, इन सभी चीजों से लोगों का ध्यान हट जाए, उस पत्रकार से लोगों का ध्यान हट जाए जो मारा गया रिपोर्टिंग के दरमियान, लेकिन अभी तक जिसको मुआवजा नहीं मिला है एक पैसा।
इन चीजों से लोगों का ध्यान हट जाए, रिपोर्टिंग इन चीजों की ना हो, रिपोर्टिंग फिर केवल इसी बात की हो कि कौन वहां गया, कौन नहीं गया, कौन किसको पुलिस ने रोका, किसको नहीं रोका। कमाल की रिपोर्टिंग है। और इसलिए कि आप वहां जाने नहीं दे रहे हैं रिपोर्टर्स को, आप नेताओं को रोक करके तमाशा खड़ा कर रहे हैं। तो असल मसलों से ध्यान भटकाने की ये पूरी कोशिश है। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।